तो लीजिए दोस्तों, आप लोगों की कमेंट आ रही थी कक्षा 10वीं मध्य प्रदेश वाले विद्यार्थियों की कि सर वार्षिक परीक्षा का हिंदी का जो पेपर है वो आप लेकर आइए। तो आप सभी विद्यार्थियों की कमेंट को ध्यान में रखते हुए दोस्तों मैं लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए हिंदी विषय का पेपर। दोस्तों आप लोगों को मैं प्रश्न नंबर एक से लेकर के तो तेईस पूरे के पूरे प्रश्न बताऊंगा उत्तर सहित दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आने वाली जो अपडेट है वो मिलती रहे दोस्तों। और हमारा टेलीग्राम चैनल है Mains Education, टेलीग्राम चैनल आप जुड़ सकते हैं, वहां से आपको पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी इस वीडियो के बाद में। तो दोस्तों देख सकते हैं दो दिन पहले, मतलब आप 18 तारीख से दो दिन पहले आप अच्छे से इसको देख लीजिए, पूरा हल कर लीजिए, आप लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा दोस्तों। आप लोग, मैं कह सकता हूं कि कहीं भी किसी भी स्थिति में मात नहीं खाएंगे दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं हम पहले प्रश्न से। तो देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, सर्वप्रथम आपको मैं बता रहा हूं सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। सही विकल्प, राजनीति किसने सीख ली? तो याद रखेंगे कृष्ण ने। राजनीति किसने सीख ली? कृष्ण ने सीख ली। आपका ये जो प्रश्न है यह है पाठ एक का, ठीक है। और पाठ एक किसका है? पद का है, याद रखना सूरदास इसके रचयिता हैं। अगला है हास्य रस का स्थायी भाव क्या है? तो हास्य रस का स्थायी भाव होता है हास। हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है। समास के प्रकार होते हैं, तो समास के कितने प्रकार? छह प्रकार होते हैं। इसके बाद में देखिए भोलानाथ के ललाट पर कौन सा तिलक सुशोभित है? भोलानाथ के ललाट पर कौन सा तिलक सुशोभित है? तो याद रखना भभूत का। भोलानाथ के ललाट पर भभूत का तिलक सुशोभित है। संचारी भाव की संख्या कितनी है? तो तैंतीस, थर्टी थ्री, तैंतीस संचारी भाव है, अच्छे से याद रखना है। इसके बाद में गोपियां किसे बड़भागी कह रही है? तो जो गोपियां हैं वो उद्धव जी को बड़भागी कह रही है, ठीक है। उद्धव तुम हो अति बड़भागी, ऐसा गोपियों ने कहा था। इसके बाद जोड़ी देखिए दोस्तों, उत्तर सहित एक एक प्रश्न बताऊंगा मैं आप लोगों को, एक एक प्रश्न उत्तर सहित बताऊंगा, ध्यान से देखिए और याद कर लीजिए इन सभी को। स्त्री शिक्षा, तो इसमें याद रखेंगे स्त्री शिक्षा से देश का गौरव बढ़ेगा। एक अंक की रचना, तो एक अंक की रचना एकांकी कहलाती है। रामचरितमानस, तो रामचरितमानस महाकाव्य है। एक कहानी ये भी, तो ये मन्नू भंडारी। माता का आंचल, तो इसमें लिखेंगे शिव पूजन सहाय। जयशंकर प्रसाद, तो छायावाद, क्योंकि छायावाद के जो प्रवर्तक कवि हैं वो है जयशंकर प्रसाद। कामायनी लहर आंसू और झरना, ये किसकी रचना है? तो ये जयशंकर प्रसाद की रचना है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है।
अब बात करते हैं खाली स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखो ये रिक्त स्थान आ चुके हैं। पहला है सूरदास रस के कवि थे, तो वात्सल्य रस के कवि थे, तो यहाँ पर आपको लिखना है वात्सल्य। नाटक में अंक होते हैं, तो याद रखना अनेक अंक होते हैं, नाटक में अनेक अंक होते हैं। भोलानाथ का वास्तविक नाम क्या था? तो तारकेश्वर नाथ। काव्य के मुख्यतः भेद होते हैं, कितने? दो भेद होते हैं। कौन कौन से हैं? एक तो दृश्य काव्य है और एक है आपका श्रव्य काव्य। दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य, ये काव्य के दो भेद हैं। इसके बाद में मात्रिक छंद में गणना होती है, तो याद रखना मात्रा की, ठीक है, यहाँ लिखेंगे मात्रा की गणना होती है। महाकाव्य में जीवन का चित्रण होता है समग्र, तो यहाँ पर आप लिखेंगे समग्र चित्रण होता है। रस को की आत्मा कहा जाता है, काव्य की आत्मा कहा जाता है। रस को किसकी आत्मा कहा जाता है? तो ध्यान देंगे रस को काव्य की आत्मा कहा जाता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए उत्तर का जल्दी से, ये सारा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, याद रखिए इनको। अब हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर में आपको क्या करना है, सत्य असत्य लिखिए। बाल गोविंद भगत गृहस्थ नहीं थे, तो ये असत्य है, ठीक है, ये असत्य लिखेंगे। समास के तीन भेद होते हैं, तो ये भी असत्य है क्योंकि समास के छह भेद होते हैं। बैजू की मुलाकात मूसन तिवारी नामक व्यक्ति से हुई थी, ये सत्य है। शिवधनुष राम ने तोड़ा था, ये भी सत्य है। महारानी के सूट की कीमत भारतीय मुद्रा में पाँच हजार थी, तो ये भी सत्य है। और अस्थायी मनोविकार स्थायी भाव कहलाते हैं, ये असत्य है, क्योंकि जो अस्थायी मनोविकार हैं वो तो संचारी भाव कहलाते हैं, संचारी भाव कहलाते हैं अस्थायी मनोविकार, और यहाँ पर स्थायी भाव दे रखा है तो ये असत्य होगा। और स्थायी भाव किसे कहते हैं? तो याद रखना मनुष्य के हृदय में जो भाव स्थायी रूप से विद्यमान होते हैं उन्हें स्थायी भाव कहते हैं। और ये सत्य असत्य आपके हो चुके हैं। सत्य असत्य के बाद में पांचवें प्रश्न की हम बात करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन के सामने आ चुका है, उत्तर में सारा बताऊंगा आपको। पहला देखिए, रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो याद रखना रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं, ठीक है। एक तो है सरल या साधारण वाक्य, एक है मिश्र वाक्य और एक है संयुक्त वाक्य, ठीक है, ये तीन भेद होते हैं। विभत्स रस का स्थायी भाव बताइए, तो विभत्स रस का स्थायी भाव होता है घृणा या जुगुप्सा, ठीक है, जुगुप्सा या घृणा विभत्स रस का स्थायी भाव है। इसके बाद में रिपोर्ताज किस भाषा का शब्द है? तो याद रखना फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। रिपोर्ताज फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा कहाँ पर लगी थी? तो लिखेंगे कस्बे के चौराहे पर, कस्बे के चौराहे पर।
याद रखेंगे कस्बे के चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगी थी। नई दिल्ली में क्या नहीं था? तो आपको यहाँ पर लिखना है नई दिल्ली में नाक नहीं थी, सब कुछ था लेकिन नाक नहीं थी। चांदनी रात के बाद क्या आता है? तो याद रखेंगे अंधेरी रात, अंधेरी रात, या फिर आप लिख सकते हैं काली रात, काली रात, इस प्रकार से चांदनी रात के बाद अंधेरी रात। सीता स्वयंवर में लक्ष्मण किसके साथ गए थे? तो आप लिखना विश्वामित्र, ठीक है, क्योंकि विश्वामित्र जी उनके गुरुजी थे राम लक्ष्मण के, तो उनके साथ ही गए थे सीता स्वयंवर में। शिव धनुष किसने भंग किया था? तो राम ने भंग किया था। क्रोधी मुनि कौन थे? तो परशुराम, परशुराम क्रोधी मुनि थे, ऐसा ध्यान रखना है आपको। अब हम बात करते हैं, देखिए प्रश्न आ चुका है हास्य रस की परिभाषा दीजिए। तो परिभाषा में आप लिखेंगे विभाव, अनुभाव और संचारी भाव का हास नामक स्थायी भाव के साथ जब संयोग होता है तो वहाँ पर हास्य रस की निष्पत्ति या उत्पत्ति होती है। जैसे फादर ने बनवा दिए तीन कोट छः पेंट, बेटा मेरा हो गया कॉलेज स्टूडेंट, इस प्रकार से। इसी प्रकार से वात्सल्य रस की परिभाषा आपको बतानी है कि विभाव, अनुभव और संचारी भाव का वत्सल नामक स्थायी भाव के साथ जब संयोग होता है तो वहाँ पर वात्सल्य रस की निष्पत्ति होती है। उदाहरण में आप लिखेंगे जसोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे मल्हावे, जोई सोई कछु गावे, मेरे लाल को आओ निंदरिया काहे न आनी सुवावे। इसके बाद में देखिए गोपियों ने किन किन उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उलाहने दिए हैं, तो अनेक प्रकार से उलाहने दिए हैं। उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है? अलंकार किसे कहते हैं? याद रखना काव्य की शोभा बढ़ाने वाले, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले जो धर्म होते हैं, शोभा बढ़ाने वाले धर्म को हम क्या कहते हैं? अलंकार कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से अनुप्रास अलंकार की परिभाषा देनी है, प्रयोगवाद की दो विशेषताएं लिखनी है, नई कविता की दो विशेषताएं लिखनी है। दसवें प्रश्न में वास्तविक अर्थों में संस्कृत व्यक्ति किसे कहा गया है, ये प्रश्न है, इनका जल्दी से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। छंद किसे कहते हैं, ठीक है। माता वर्ण ले गति तुक आदि से सुगठित रचना को छंद कहते हैं। छंद कितने प्रकार के होते हैं, तो याद रखना छंद मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, वर्णिक छंद और मात्रिक छंद। लेकिन एक और छंद बताया जाता है जिसको अपन बोलते हैं मुक्तक छंद। इस प्रकार से तीन प्रकार बताए हैं छंद के, ठीक है। और अब ये आप प्रश्न देख लीजिए इन प्रश्नों को। अब मैं आपको और जो आपको याद कर ही लेना है ये बता देता हूँ और उत्तर सहित बताऊंगा उन्नीसवां, बीसवां, इक्कीसवां प्रश्न, ठीक है। देखिए सोलहवें प्रश्न में रामवृक्ष बेनीपुरी स्वयं प्रकाश का जीवन परिचय आपको लिखना है। सत्रहवें में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय लिखना है। अठारहवें में कंप्यूटर के आविष्कार पर विद्यार्थी शिक्षक के बीच संवाद लिखना है। भारतीय समाज में नारी के स्थान अनुच्छेद लिखना है अथवा है, देख लेना। अब देखिए उन्नीसवां प्रश्न का उत्तर।
देख लीजिए, अच्छे से याद रखेंगे आप इसको, ठीक है। गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए, तो याद रखना जो गद्यांश का उचित शीर्षक है यह है कर्मशील मनुष्य, कर्मशील मनुष्य, ठीक है, इस प्रकार से। और इसके बाद में मनुष्य किस कारण से श्रेष्ठ होता है, तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि जो मनुष्य है वो अपने कर्म बल के कारण श्रेष्ठ है। ये लाइन पूरी लिखेंगे यहाँ से यहाँ तक। और उपयुक्त गद्यांश का जो सारांश है वो आप यहाँ से लेकर के तो कह सकते हैं कि इनमें से ढूंढकर आपको सारांश लिख देना है एक एक दो दो लाइन का, जैसे हम समरी लिखते हैं उस प्रकार से। और अथवा में है, अथवा में देख लीजिए विपदाओं से मुझे बचाओ वाले में कवि खुद को किससे बचने के लिए कह रहा है, तो विपदाओं से। कवि ईश्वर के अलावा किस पर भरोसा कर रहा है, तो याद रखना स्वयं पर भरोसा कर रहा है, ठीक है। और कवि सहायक ना मिलने पर क्या प्रार्थना करता है, तो अपना पुरुष बल ना हिले ऐसी प्रार्थना करता है। इसके बाद में देखिए बीसवां प्रश्न, इस क्वेश्चन नंबर बीस में काव्यांश की संदर्भ प्रसंग सहित आपको व्याख्या करनी है। छाया मत छूना, मन होगा दुख दूना, जीवन में है सुरंग सुधिया सुहानी, इस वाले की। और इसके बाद में इसका अथवा दिया है, अथवा भी देख लेना। उज्जवल गाथा कैसे गाऊं, मधुर चांदनी रातों की, अरे खिलखिलाकर हंसने होने वाली उन बातों की, ठीक है। तो इसकी आपको संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करनी है। इक्कीसवां प्रश्न देखिए, गद्यांश की संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए। प्रभु की इच्छा थी वे बालकों सी सरलता से मुस्कुराकर कहते, माँ ने बचपन में ही घोषित कर दिया था कि लड़का हद से गया और सचमुच इंजीनियरिंग की वर्षों की पढ़ाई छोड़कर फादर बुल के संन्यासी होने जब धर्म गुरु के पास गए तो कहा कि मैं संन्यास लेना चाहता हूँ और एक शर्त रखी कि मैं भारत जाऊँगा, ठीक है। ये गद्यांश है और इसके अलावा अथवा भी दिया है, ये भादो वाली अंधेरी रत, अंधरतियाँ ये वाला। और अब हम अगले प्रश्न की बात करते हैं जो कि लास्ट प्रश्न है, ठीक है। देख सकते हैं ये कंप्लीट करना है आपको। अपने मित्र को परीक्षा में सफलता होने पर बधाई और अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र और एक स्थानांतरण का मैं बता देता हूँ, स्थानांतरण का प्रमाण पत्र भी आप याद कर लेंगे। और निबंध, निबंध देखिए, जीवन में खेलों का महत्व, विज्ञान, वरदान या अभिशाप, कोविड नाइन्टीन, पर्यावरण संरक्षण के उपाय एवं नियंत्रण, ये निबंध है दोस्तों। तो इन निबंध को आप अच्छे से कंप्लीट कर लेना। आप लोगों के 80 में से कम से कम 79 नंबर आएंगे, क्योंकि मैंने कम से कम 4 से लेकर के तो 5 सेट उपलब्ध करवा दिए हैं वार्षिक परीक्षा के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.